PM Modi की आज चुनावी हुंकार होगी। आज सहारनपुर में PM Modi जनसभा को संबोधित करेंगे। सहारनपुर मुजफ्फरनगर के प्रत्याशियों के लिए आज जनसभा करेंगे। सुबह ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट पर बताया जा रहा है कि PM Modi पहुंचेंगे राधा स्वामी सत्संग भवन में, वहां पर वो पहुंचेंगे। सीएम योगी, भूपेंद्र चौधरी, जयंत चौधरी जनसभा में इसमें शामिल होंगे। PM Modi का गाजियाबाद में रोड शो होगा। मालीवाड़ा चौक से चौधरी मोड़ तक रोड शो किया जाएगा। वहीं सुरक्षा के लिए पांच हजार से ज्यादा पुलिसकर्मी तैनात रहेंगे। और ज्यादा जानकारी के साथ संवाददाता लियाकत हमारे साथ जुड़ गए हैं। लियाकत, क्या कुछ तैयारियां देखने को मिल रही हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की? आज चुनावी हुंकार भरने जा रहे हैं वो।
देखिए नन्नी, आपको मैं बता दूं, पश्चिमी UTTAR PRADESH के सहारनपुर में आज देश के जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं एक चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे और करीब ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट पर प्रधानमंत्री यहां पहुंचेंगे। उनके आगमन के लिए, स्वागत करने के लिए जो UTTAR PRADESH के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath हैं वो साढ़े दस बजे यहाँ पहुंच जाएंगे। मुख्यमंत्री के अलावा जो प्रदेश के अध्यक्ष हैं, भाजपा अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी, वो भी साथ होंगे और सहयोगी दल आर एल डी के जो प्रमुख हैं जयंत चौधरी, वो भी जनसभा में शामिल होंगे। इसमें कहें कि UTTAR PRADESH की जो पश्चिमी यूपी की तीन सीटें हैं, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर और कैराना, इनके जो प्रत्याशी हैं उनके लिए चुनाव प्रचार करने के लिए प्रधानमंत्री आज यहाँ पहुंच रहे हैं। जो यहाँ के मतदाता हैं उनको साधने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि दो हज़ार उन्नीस में जो सहारनपुर की लोकसभा सीट है ये बसपा के खाते में चली गई थी। किसी भी तरीके से BJP जो है कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती कि किसी भी तरीके से ये सीट किसी दूसरे खाते में जाए। चाहती है कि BJP पूरे तरीके से अपना कब्जा सहारनपुर की सीट पर भी जमा ले, क्योंकि जो यहाँ के प्रत्याशी हैं राघव लखनपाल, उनके ऊपर तीसरी बार भरोसा किया जा रहा है। दो हज़ार चौदह में वो सांसद बन गए थे, उन्नीस में वो हार गए थे, अब दो हज़ार चौबीस के चुनाव में भी उनको प्रत्याशी बनाया गया है। यहाँ कहें कि पूरे तरीके से जो BJP है लगातार दम लगा रही है। या पश्चिम UTTAR PRADESH के जो कहें कि सहारनपुर एक प्रथम सीट मानी जाती है, पहले नंबर की लोकसभा सीट मानी जाती है और उसी वजह से लगातार जो प्रदेश के मंत्री भी हैं वो भी सहारनपुर में अपना डेरा जमाए हुए हैं। इसी के चलते आज जो प्रधानमंत्री है वो यहाँ पहुंच रहे हैं। जो पश्चिमी UTTAR PRADESH की तीनों सीटें हैं, यहाँ के जो मतदाता हैं उनको किसी भी तरीके से ये मंत्र दिया जाएगा कि जो ये तीनों सीटें हैं इनको किस तरीके से जीता जाएगा। और जो मतदाता हैं उनसे लगातार प्रधानमंत्री अपील कर भी रहे हैं और आज यहाँ पहुंचकर करेंगे कि किस तरीके से अपने वोट को जाया ना करें, पूरे तरीके से कहें कि जो तीनों सीटें हैं उनको किसी भी तरीके से जीतना है। जी
जी बिल्कुल, देखिए जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी अस्सी मिशन को लेकर लगातार अपनी तैयारियों में लगी हुई है और एन डी ए और आज आर एल डी मिलकर कहीं ना कहीं एक चुनावी संदेश देने की कोशिश करेंगे पूरी जनता को।
बिल्कुल कह सकते हैं लगातार जो प्रधानमंत्री की पश्चिमी उत्तर प्रदेश में रैलियां हो रही हैं उनमें जयंत चौधरी भी लगातार शामिल हो रहे हैं। कहीं ना कहीं माने कि जाटलैंड कहें या फिर ये कहें कि जो सहयोगी दल आर एल डी है उनके जो प्रमुख जयंत चौधरी हैं लगातार सभी जगह जा भी रहे हैं, मुख्यमंत्री के साथ भी जनसभा में शामिल हो रहे हैं और प्रधानमंत्री के साथ भी। वो कहें कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश का जो एरिया है इसको बिल्कुल भी BJP छोड़ना नहीं चाहती और BJP का मिशन है कि उत्तर प्रदेश की जो अस्सी सीटें हैं वो पूरी की पूरी जीतने का बिल्कुल कहें कि मन है कि अस्सी के अस्सी सीटें जीतनी है और कहीं भी किसी तरीके की कोताही ना हो जिससे कोई सीट गंवानी पड़े। जी।
तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।